सावन के अंधे की कहावत भारतिय जनता पार्टी की मौजूदा सरकार के लिए सच साबित हो रही है अर्थ व्यवस्ता डूब रही है देश बंदी की मार से जूज रहा है फैक्टरियां बंध हो रही है जीडिपी गिर रही है निर्यात फेल हो गया है और भारतिय जनता पार्टी के मंतरी और सरकार ये कह रही है के सब कुछ ठीक है परंतु सब कुछ गलत है ये सब्ता में कुर्सी पर बैठे हुकमरानों को समझ नहीं आ रहा सचाई ये है के मोदी सरकार अपने दूसरे कारकाल में भारत में आर्थिक और राजनेतिक विपत्ती लेकर आई है तेजी से फैला आर्थिक संकट अब भाजप्पा निर्मित आर्थिक एराज कता में तब्दील हो गया है वित्मंत्री श्रीमती निर्मला सीता रमंजी और उनके सहयोगियों के पास देश की बिमार अर्थ व्यवस्ता के लिए ना दवाई है ना सुझाव और ना इलाज आर्थिक हर रोज होते आर्थिक कूपरबंदन भयंकर भूल और रोज होती गलतियों ने देश की आर्थिक स्थिर्ता रोजगार रोटी धन्दा उन सब के सब पर संकट के बादल चा गए हैं अपने दूसरे कारेकाल को अगर मोदी सरकार को आप तीन शब्दों में कहें तो वो है एक कदम आगे और चार कदम पीछे परधान मंत्रियों और वित मंत्री देश की अर्थ व्यवस्ता और मुझे ये खेट से कहना पड़ता है नो सिखियों की तरह चला रहे हैं इसके परणाम सरूप निर्यात वे जीडीपी ओंदे मुझे गिरे हैं उद्जों के वे विवसाए बंद हो गए हैं और लाखो नौकरियों और धंदे खतम हो गए हैं भाजबपा सरकार दुवारा किया गया लेटिस्ट निर्णे जिसमें एक लाख पंतालिस हजार करोड की छूट कॉर्परेट जगत को दी गई है वो एक ऐसा निर्णे है जो केवल डग मगाते सेंसेक्स इंडेक्स को बचाने के लिए लिया गया है ये ना किसी मजबूत आर्थि आर्थिक विजन पर अधारित है और ना ही किसी दूर दृष्टी वाली वित्ये नीती पर एक तरफ परियोगों के उतावले परधानमंत्री है और दूसरी तरफ नो सिखिया निर्णे लेने वाली वित्यमंत्री जी है उनको पाँच सवालों का जबाब इस देश को देना चाहिए और बहुत संशिप्त में कहूंगा कॉर्परेट टैक्स की दरों को 30 परतीशत से कम कर 22 परतीशत 25 परतीशत से कम कर 15 परतीशत से 1,45,000 करोड सालाना का नुकसान होगा प्रदानमंत्री जी और वित्मंत्री जी देश को बताएं कि ये पैसे की भरपाई 1,45,000 करोड के के वित्ये घाटे की भरपाई कहां से होगी क्या इसके लिए एक बार फिर तनक्वा लेने वाले व्यक्तियों, मद्यम वरक के लोगों, गरीब किसान छोटे दुकानदार, छोटे छोटे व्यवसाईयों पर, पेट्रोल, डीजल, बिजली और दूसरी वस्तुएं की रोजमर्रा की वस्तुएं के भाव बढ़ा कर और लगा कर किया जाएगा, या फिर देश की मुनाफे वाली PSU का खून निचोड कर किया जाएगा, LIC जैसी, जैसा की इस साल के बजट के घाटे की शती को पूरा करने के लिए, RBI का एक लाग शेंतर हजार करोड रूपिया निकाल कर किया गया, दूसरा प्रशन, क्या प्रधानमंत्री और वित्मंत्री बताएंगे के एक लाग पंतालिस हजार करोड जो कॉर्परेट टैक्स के अंदर आपने छूट दी है, उसके चलते, फिस्कल डेफिसिट जो बहुत बढ़ जाएगा, उसके लिए आपके पास क्या उपाए है, या फिर आप जैसे बजट में आपने आकड़ों की कप फरजी वाड़ा कर, आपने वित्य गाटे को छुपा लिया, फिस्कल डेफिसिट को छुपा लिया, आप फिर एक बार वही करने वाले हैं, अब जब फिस्कल डेफिसिट वित्य गाटा साथ परतिशत तक पहुँझ जाएगा, जिसका सीधा असर देश की प्रगती, देश की तरक्की और महंगाई की पर पड़ेगा, उसके लिए आपके पास क्या उपाए हैं, तीसरा, प्रधान मंत्री और वित मंत्री, देश की संसद, जिसकी जुम्मेवारी है बजट को पारित करना, और बजट के भिन-भिन मदों को देखना, उसको दर किनार कर अपमानित क्यों कर रहे हैं, क्योंकि ये पहली सरकार है सतर वर्षों में, जिसने बजट पेश करने के पंतालिस दिन के अंदर, खुद के पेश किये बजट को ही खारिज कर दिया, या संशोधन कर दिया, या उसे वापिस ले लिया, क्या देश की संसद और संसदिय प्रनाली का की इस प्रकार की व्यापक अवहेलना उचित है चौथा सवाल अगर आपने इंकम टैक्स में राहत ही देनी थी तो फिर इस देश के साधारन जन्मानश नोकरी पेशा लोगों को इस देश के मद्धम वरक को इंकम टैक्स की राहत टैक्स की राहत क्यों नहीं दी गई आज भी जब आर्थिक मंदी की मार पड़ रही है तो उसकी सबसे बुरी मार पड़ रही है नोकरी पेशा व्यक्ति पर मद्धम वरक के लोगों पर साधारन आम आदमी पर आप जैसे और मेरे जैसे व्यक्तियों पर पर एक तरफ तो भारतिय जन्ता पालिटी की सरकार 27 परतिशत तक कॉर्परेट टैक्स के अंदर राहत देती है 33 परतिशत टैक्स लैब से 22 परतिशत घटा कर और दूसरी तरफ एक फूटी कोडी भी इस देश के नौकरी पेश व्यक्तियों को इस देश के मद्धम वरक के लोगों को इस देश की आम जन्मानश को जो इस देश को चलाते हैं और जो महंगाई की मार से मंदी की मार से जूज रहे हैं उनको एक फुटी-कोडी रहत नहीं देती ऐसा क्यों? और पांचमा सवाल क्या केवल टैक्स रहत देने से ही मंदी की मार ठीक हो जाएगी? क्या यही आपका आर्थिक विजन और दृष्टी है? और अगर टैक्स रहत देने से मंदी की मार दूर हो जाती है तो फिर जो व्यक्तिगत इंकम टैक्स देने वाले लोग हैं वो 30 परतिशत पर टैक्स देंगे और हजारो करोड का मुनाफ़ा कमाने वाली कमपनियां वो 22 और 15 परतिशत पर टैक्स देंगी यह इस देश में कौन सी उचित और न्याय संगत बात है? इसलिए प्रधानमंत्री जी और वितमंत्री जी को यह जानना चाहिए कि देश की अर्थ्यवस्ता चलती है काबिल नेत्रितव से देश की अर्थ्यवस्ता चलती है मैचोर थिंकिंग से यानि एक परिपकव सोच से देश की अर्थ्योवस्ता चलती है आर्थिक परबंधन से और अनुशाशन से देश की अर्थ्योवस्ता चलती है एक इमानदारी से चलाई गई सरकार के निर्णों से दुर्बागे से आज भारतिय जनता पार्टी इन सब मदों पर पूरी तरह से फेल साबित हुई है देश का पैसा खूब बरबाद करें मोदी जी आदर्णिय प्रधानमंत्री जी का हम आदर करते हैं पर वो और उनकी सरकारे करती क्या है कभी यह पूरी सरकार जो उनकी है प्रांतिय सरकारे और राष्ट्रिय सरकार वो केवल event management करती है economic management नहीं करती Event Management and Economic Mis-Management यह इस सरकार का रास्ता है इस रास्ते से देश में मंदी के काले बादल चाये है इस रास्ते से भारतिय जंता पार्टी की पहचान अब दो शब्दों से होने लगी है मंदी और ताला बंदी यह भाजप्पा का मूल सूत्र है और सार है Event करिये जैसा एडवानी जी ने कहा था कि वो बहुत अच्छे Event Manager है पर यह देश Events Management से नहीं Economic Management से चलेगा यह बात जिस दिन प्रधानमंत्री जी और वित मंत्री जी समझ जाएंगे उस दिन मंदी और ताला बंदी की मार झेल रहे लोग अपनी मुश्किलों से उबर जाएंगे और सवाल बड़ा सीधा है पर्परेट जगत के लिए टैक्स 22% और 15% और नौकरी पेशा लोगों के लिए मद्यम वरग के लोगों के लिए आम जन्मानश के लिए टैक्स 30% ये कौन सा ने आये है सबसे ज़्यादा पैसा मार्केट में आएगा अगर आप नौकरी पेशा लोगों की जेब में मद्यम वरगिये लोगों की जेब में हमारे पत्रकार साथी जैसे पेशे करने वाले आम साधान व्यक्ति की जेब में पैसा डालेंगे खरीद कौन करता है खरीद करता है consumer यानि उप्भोकता आप उप्भोकता की जेब पर tax लगा रहे हैं उप्भोकता की जेब में पैसा नहीं डाल रहे काश प्रदान मंतरी जी और वित मंतरी जी देश में मद्यम वर्गिय लोगों नौकरी पेशा लोगों साधारन जन्मानश की जेब में पैसा डालते तो बहुत खरीद बढ़ जाती खरीद की शम्ता होगी तो ही तो प्रोडक्स खरीदे जाएंगे जब खरीद करने वाले को आप टैक्स की बोज से जड़ देंगे तो वो खरीदेगा क्या जब आपको विशे का ज्यान ना हो तो कई बार पेपर में बैशना पड़ता है क्योंकि आप हर बार फेल हो जाते हैं यही स्थिती माननी वित्मंत्री की भी है अगर पढ़ाई अच्छी की होती विशे की यानि लोगों की समस्या और पीड़ा को समझा होता आतम साथ किया होता और आपकी जेब में यानि मध्यमवर्ग और नौकरी पेशा लोगों की जेब में ज्यादा पैसा डाल दिया होता उनको टैक्स से राहत दी होती तो पूरी अर्थ विवस्ता ठीक हो जाती धन्यवाद